Hi guys, welcome to DimensionIAS. Prelims हुआ, उसका डिस्कशन भी हुआ, एनालिसिस भी हुआ, कुछ के बहुत अच्छे स्कोर आए, कुछ लोगों के बहुत बुरे स्कोर आए, ये सब कुछ चलता रहा। अब पूरा एनवायरनमेंट भी थोड़ा बहुत सेटल हो चुका है। अब इस सिनारियो में दो पॉइंट ऑफ व्यू से हमें प्रिपरेशन करना पड़ता है। पहला कि भाई जिनका स्कोर बहुत ही अच्छा है और उनको पॉसिबिलिटी है कि भाई मेरा क्लियर हो जाएगा प्रीलिम्स, वो मेंस की प्रिपरेशन शुरू करें 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो दूसरा है जिनको लगता है कि भाई मेरा प्रिपरेशन उतना अच्छा नहीं है और मेरा स्कोर भी अच्छा नहीं आया है तो मेरा नहीं होगा, ये दो ही कैटेगरी आ जाते हैं। जो बॉर्डर पे है वो 2023 के हिसाब से ही बात करेंगे, लेकिन जिनको पता है कि नहीं होगा, फॉर श्योर नहीं होगा, 2024 के हिसाब से वो प्रिपेयर करना शुरू। But in both scenario one thing is common and that one thing is mains preparation itself. अगर आप 2023 का कर रहे हो और 2024 का, दोनों को भी मेंस ही प्रिपेयर करना है, राइट। और मेंस में सबसे इंपॉर्टेंट है उसका एनालिसिस। तो एक फंडामेंटल चीज़ है जो मेरे इंटरव्यू में भी मुझे काम आई थी या फिर पहले इंटरव्यू कॉल से मुझे वो काम में आ रही है। सो इस पूरे सिनारियो में current relevance is most important thing. मतलब किस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर क्वेश्चन को, अगर हम मेंस के क्वेश्चन को देख रहे हैं तो मेंस के, मेंस के क्वेश्चन को अगर कोई पॉइंट ऑफ व्यू से करंट रिलेवेंस है या नहीं, ये देखना बहुत ज़रूरी है। बहुत बार हम क्या करते हैं कि सिर्फ करंट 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 करके जाते हैं, लेकिन करंट का लिंकेजेस नहीं लगा पाते हैं। So we will understand that particular current linkages through the analysis itself, ठीक है। मतलब बहुत सारे टॉपर्स ने भी बताया कि भाई करंट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो सारी चीज़ें हम आज बात करेंगे, राइट। सो अगर हम स्पेसिफिकली पिछले साल का क्वेश्चन पेपर ले रहा हूँ, G S 1 2 3 तीनों, ठीक है। तो G S 1 2 3 में अगर हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन पेपर का, तो पहला क्वेश्चन जो था, so how will you explain the medieval Indian temple sculpture and social life. मतलब medieval Indian temple sculpture and social life का रिलेशन है। तो अगर हम बात कर रहे हैं तो उस पर एक न्यू इंडियन एक्सप्रेस में न्यूज आया था मई 2022 में, medieval temple for warriors Satishilas found in Mana, the sculpture depicts the supreme sacrifice warrior has made for his kingdom. तो यहाँ पे ये बात समझना बहुत जरूरी है कि भाई हिस्ट्री के भी क्वेश्चन जो पॉपअप होते हैं, अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन भी पढ़ ले, answers cannot be covered from the given articles, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब हमें क्या करना है कि एक आर्टिकल दिया हुआ है, एक आर्टिकल न्यूज में है या फिर कोई न्यूज है या एडिटोरियल कोई भी है, मतलब वो इंडियन एक्सप्रेस से हो सकता है, द हिंदू से हो सकता है और एनी अदर प्रोमिनेंट न्यूज़पेपर जो भी है। तो अगर कोई भी चीज आर्टिकल आया, न्यूज आया, तो उस आर्टिकल से, उस न्यूज से सारे क्वेश्चन के आंसर्स कवर नहीं होंगे। वो क्या करेंगे, सिर्फ वो सिर्फ स्पेसिफिकली उस आर्टिकल से एक क्वेश्चन या फिर आपके सिलेबस को पॉइंट को ट्रिगर कर देंगे।
और उस आर्टिकल, उस करंट रिलेवेंस एंड वो जो सिलेबस का पॉइंट जो ट्रिगर हुआ है, उस सिलेबस पॉइंट को आपको स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी करना है। मतलब यहाँ पे मिडेवल टेंपल फॉर वॉरियर्स और यहाँ पे लिखा है sculpture depicts the supreme sacrifice of warrior. अब इससे ये सवाल कवर नहीं होगा, उसका कंटेंट नहीं आएगा, लेकिन इससे एक पॉइंट ट्रिगर हुआ कल्चर में कि भाई स्कल्पचर एंड सोशल लाइफ में क्या रिलेशन है। वही तो सवाल पूछा है UPSC ने। मतलब आपको सिर्फ न्यूज, कभी-कभी कभी न्यूज से कोई सिलेबस का पॉइंट ट्रिगर हो जाता है, उस सिलेबस के पॉइंट को स्टैटिक पॉइंट से आपको कवर करना है। और एग्जांपल देखते हैं, फॉर एग्जांपल दूसरा पॉइंट को हमें कुछ मिला नहीं रिलेशन, तो ये purely static point of view से क्वेश्चन था। Specifically purely static point of view से क्वेश्चन हिस्ट्री में आता है, बाकी सारे सब्जेक्ट्स में करंट रिलेवेंस कहीं ना कहीं हमें मिला है। तो अगर हम बात करें तीसरा क्वेश्चन जो फैमाइंस इन कॉलोनियल इंडिया पे है, तो as it is the Hindu में 28 जनवरी 2022 में न्यूज थी। मतलब जब भी हम करंट रिलेवेंस की बात करते हैं तो UPSC एक साल पीछे चला जाता है, तो एक साल का करंट जनरली UPSC के लिए करंट होता है, लेकिन फिर भी UPSC कुछ महीनों को फोकस करती है। We will talk about that as well कि यहाँ पे दिखा है Republic of Hunger and online database records the cultural histories of famine and dearth in early modern India and Britain. मतलब यहाँ पे लिखा है famine as it is directly hit हो गया है क्वेश्चन, मतलब फैमाइन न्यूज में है, अब जाके फैमाइन मुझे स्टैटिक बुक से पढ़ना है, राइट। तो ये सारी चीजें यहाँ पे होने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई कोई न्यूज है, कोई आर्टिकल है, द हिंदू से आ सकता है, इंडियन एक्सप्रेस है, और उससे एक स्टैटिक पॉइंट ट्रिगर हो रहा है, अब उसको जाके स्टैटिक ट्रेडिशनल बुक से मुझे पढ़ना है, उस पर सवाल आ जाएगा, उससे कंटेंट जनरेट होगा, तभी ये सवाल आप अटेम्प्ट कर पाओगे। वही हुआ है। For example work from home, ये सोसाइटी का क्वेश्चन है, work from home family relationship पे, तो how work from home has disrupted the mother's work life balance, उससे ही the devastating toll of pandemic on families, ये डायरेक्टली उस वक्त द हिंदू से और इंडियन एक्सप्रेस से न्यूज आई थी। मतलब ये रिलेशन से अब आप static point of view cover करेंगे। वही हो रहा है अगर हम बात करें टीयर टू सिटीज के बारे में। Next wave of startup to come from tier two and tier two, union minister का स्टेटमेंट था, तो इसीलिए टीयर टू के रिलेशन में सोसाइटी स्टडी करना बहुत जरूरी था। Tier two plus cities record the highest traction beauty and grooming e commerce, वही तो सवाल है, न्यू मिडिल क्लास, राइट। मतलब यहाँ पे जो न्यूज है उससे रिलेटेड स्टैटिक पॉइंट पे क्वेश्चन आएंगे। ये सिर्फ हिस्ट्री में नहीं हो रहा है, सारे सब्जेक्ट में हो रहा है। तो हम बाकी के सब्जेक्ट भी थोड़ा सा देख लेते हैं। हिस्ट्री का हम देख चुके हैं। अगर हम बात कर रहे हैं, अब यहाँ पे ये भी हिस्ट्री है चोला का, then lion and bull, lion and bull का लायन, अ, जो एम्बलम था उस पर कंट्रोवर्सी होती है। उसके बाद एंशिएंट बुल फिगर एंड ये जनरली कल्चर रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हो गए वो ज्यादा से ज्यादा एक या दो दिन कहीं तो न्यूज में आया होता है, उससे वो इशू बेस पे जनरली क्वेश्चन नहीं आता है। इशू बेस मतलब पांच छह दिन तक न्यूज में चल रहा है और उसके बेसिस पे पॉलिटी में आ जाता है, इकोनॉमी में आता है। लेकिन हिस्ट्री या फिर कल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी सवाल आते हैं ना, तो वो जनरली एक या दो दिन की न्यूज पे ही आता है। तो वो एक दो दिन की न्यूज हमें ट्रेस करने पड़ते हैं। Most of the time वो द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस से कहीं ना कहीं तो कवर हो जाते हैं, राइट। यहाँ पे अब अगर हम ज्योग्राफी की तरफ आ रहे हैं, influence the ocean currents, why Atlantic Ocean current system is slowing down its implication, वही तो सवाल था। What are the forces that influence ocean currents, influence तो हो रहा है, इंप्लीकेशंस क्या है और इन्फ्लुएंस क्या है, वाई। तो ये डायरेक्टली इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन था, उस पर डायरेक्टली सवाल पूछा गया है। फिर distribution of rubber producing countries indicate the major environmental issues, rubber plantation go green to arrest yield. Go green मतलब क्या है, एनवायरमेंटल ही रिलेटेड, तो ये डायरेक्टली द हिंदू से ट्रेस किया गया क्वेश्चन है। यहीं पे देख लो, for example significance of straits and isthmus, US rebuffed the China by calling the Taiwan Strait international waterway. अब सिग्निफिकेंस इन इंटरनेशनल ट्रेड, यही तो है इंटरनेशनल ट्रेड, क्योंकि तभी तो यूएस एंटर हुआ है। तो ये सारी चीजें क्या हो रही है कि यहाँ पे हम लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई भी न्यूज़, मतलब ये जब भी आप एनालिसिस करते हो ना तो क्या होता है ये भी समझ लो। सपोज एक न्यूज़ आया, आप एनालिसिस कर रहे हो और ये क्वेश्चन इस न्यूज़ से लिया गया, तो आपके दिमाग में अब इक्वेशन क्रिएट होना शुरू हो जाता है। इक्वेशन मतलब क्या है कि भाई इस टाइप के न्यूज़ से इस टाइप के क्वेश्चन जनरेट होते हैं, इस टाइप का अगर आर्टिकल आया है तो इस टाइप से या ये टाइप के क्वेश्चन जनरेट होते हैं। तो ये इक्वेशन जब जनरेट होता है आपके दिमाग में, तो यहां से आगे आप जब भी न्यूज़पेपर या फिर करंट की मैगजीन पढ़ोगे तब उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आपके प्रेडिक्शंस होना शुरू हो जाते हैं। और ये प्रेडिक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप प्रेडिक्ट कर पा रहे हो तो वो कंटेंट आप ठीक से पढ़ना शुरू कर दोगे। तो ये प्रेडिक्शंस के लिए ये इक्वेशन, और इस इक्वेशन के लिए ये question paper analysis for the last three years आपको करना जरूरी है। लास्ट थ्री इयर्स मतलब जीएस वन टू थ्री आपको करना ही है, मतलब 2022, 2021 और 2020 ये आपको करना ही है। For example troposphere, significant atmospheric layer that determines the weather processes, वही तो लिखा है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। लेकिन ठीक है, थोड़ा सा फास्ट है, ये हम ज़्यादा ट्रेस नहीं कर सकते, तो ये हम स्टैटिक में ही डाल सकते हैं, तो ये पूरी तरह से स्टैटिक में ही हम कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फास्ट स्ट्रेच लिंक है, लेकिन अगर आपके पढ़ने में आया है तो ये ऐसा इक्वेशन बनाने के लिए आपको काम आएगा। Analyze the salience of the sect in Indian society. Religions in India living together separately, then release of Pew Research Center report, वो रिपोर्ट रिलीज हुआ था, उसकी वजह से ये सवाल आया था। Then are tolerance, assimilation, pluralism key elements in the making of Indian form of secularism. Secularism तो पिछले दो तीन सालों से न्यूज में, तो ये challenging the rise of majoritarianism, इस पे सवाल आया हुआ है, राइट। स्पेसिफिकली अगर हम थोड़ा सा जी एस वन के बाद जी एस टू की तरफ चलते हैं, ठीक है, सारा रिलेशन वही है, मैं वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ट्रेस आउट करना है, राइट। जी एस टू की अगर हम बात करें तो जी एस टू तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट सारे क्वेश्चन करंट रिलेवेंट है। Significant achievement of modern law in India, constitutionalization of environmental problems, specifically short script in green node, expert seek Supreme Court push, revamp, Supreme Court का directly, government lost eight thousand crore due to the five cases NITI Aayog, मतलब वो एनवायरमेंटल केसेस थे, तो वही तो constitutionalization of environmental problems by Supreme Court, वही तो न्यूज में थी, राइट। वैसे right to movement and residence throughout the territory are freely available Indian citizen. Peasants cannot, person cannot denied right to reside, move freely throughout country on flimsy ground. वही तो क्वेश्चन है, right. Freely available, movement, residence, वही तो न्यूज है। तो ये सारे जो चीजें आपको, for example discuss the role of vice president of India as a chairman of Rajya, election of vice president था तो ये वाइस प्रेसिडेंट का आपको डिटेल करना ही पड़ा। तो वाइस प्रेसिडेंट में किस पॉइंट ऑफ व्यू से सवाल आएगा ये नहीं बता सकते, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट पे सवाल आएगा ये जरूर बता सकते हैं, राइट। वैसे ही discuss the role of National Commission for Backward Commission, right. Madras High Court seeks centre response on the reported delay in the constituting, constituting National Commission for Backward Classes, वही तो सवाल है। डिस्कस द रोल मतलब एनसीबी, एनसीबीसी पे सवाल आया है और उसके रोल पे आया है, क्यों? क्योंकि वही तो न्यूज में था, राइट। तो जो भी न्यूज आएगी उसका स्टैटिक पार्ट हर तरीके से, हर एस्पेक्ट से, एवरी डायमेंशन से आपको कवर करना है, राइट। फॉर एग्जांपल थोड़ा सा और ले लेते कि आपको समझ में आए, ये तो पॉपुलर सब्जेक्ट्स है तो ये आने ही थे, right. For example international, international relation तो पूरी तरह से करंट पे ही है। India is an age old friend of Sri Lanka, discuss the India's role in the recent crisis. Recent crisis उन्होंने ही दिया है तो अलग डिस्कस करने की जरूरत है ही नहीं। बिम्स्टेक, बिम्स्टेक का डायरेक्टली न्यूज था द हिंदू में, राइट। एंटी डिफेक्शन लॉ तो ऑलरेडी शिवसेना क्राइसिस में, शिव महाराष्ट्र में जो पॉलिटिकल क्राइसिस हुआ था उसकी वजह से न्यूज में था। तो पॉलिटी तो पूरी तरीके से यही है कि भाई न्यूज में है, और ले लेते थोड़ा सा ताकि आप समझ पाए कि एग्जैक्टली क्या है। ये तो सारे पॉपुलर सब्जेक्ट्स है, इसमें कुछ और है नहीं। Discuss the role of Election Commission of India in the light of evolution of model code of conduct, questioning the impartiality of the election, मतलब इलेक्शन कमीशन पे सवाल आने ही वाला था। Assembly polls in 5 states, model code of conduct comes in, तो 5 स्टेट्स का obviously model code of conduct आपको पता ही होना चाहिए। तो ये सारे सवाल आपके जनरेट हो रहे हैं, राइट। बिसाइड्स, uh, हाँ नहीं, ये नहीं, कोई और क्वेश्चन ले लेते हैं। ये सारे पॉपुलर सब्जेक्ट्स है तो आपको पता ही, ये सारी फाइल, ये जो फाइल है मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप पूरी तरह से उसको गो थ्रू करना। और इसी बेसिस पे आपको क्या करना है कि 2021 और 20 का एनालिसिस आपको खुद को करना है ताकि आप समझ पाए कि किस तरह से आपके कनेक्शंस बन रहे हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको डिस्कस करना है। और जब जब सुप्रीम कोर्ट का कोई भी चीज़, कोई भी जज, कोई भी वर्डिक्ट आ जाता है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ ही जाता है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जज ने एक ओपिनियन दिया था, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, राइट। तो Supreme Court, union minister, government, central government, कोई भी अगर कुछ भी स्टेटमेंट देता है तो वो आपकी चीज़ न्यूज़ में है तो आपको वो पढ़ना ही है, right. I U U, I two U two पे क्वेश्चन आया था, ऑब्वियसली ये द हिंदू में obviously former Israeli N S A ने एक स्टेटमेंट किया था, तो ये India's partnership can be game changer in I two U two grouping as it is new है, तो how will I two U two grouping transform India's position, वही तो सवाल था, राइट। जी एस थ्री पे चलते हैं, जी एस टू तो पूरी तरह से, G S three, G S three तो अप्रोक्सीमेटली 90, एक ही क्वेश्चन शायद नहीं था।
ओके, then और ले लेते हैं, ये तो पीपीपी आ जाता है, PPP model. PM inaugurates India's first PPP model based on the Rani Kamlapati station. Why is the PPP required infrastructure? Infrastructure ही तो है। Examine the role of PPP model in the redevelopment of railway station, वही तो बोला है रेलवे स्टेशन के बारे में, right. Is inclusive possible under market economy? India now ahead of the China in financial inclusion matrix. Financial inclusion news में था तो इंक्लूसिव ग्रोथ की बात हम बात कर रहे हैं, right. Food processing always news में रहता है, एज it is news आते हैं, तो आपको सिर्फ ट्रेस आउट करना है कि क्या आपको specifically discuss the in detail the photochemical smog, emphasising, मतलब और लग रहा है हमें, लेकिन दिल्ली की वजह से स्मॉग टावर और स्मॉग, फोटोकेमिकल स्मॉग हमेशा से न्यूज़ में था, तो वो आपको पढ़ना है, राइट राइट। इस पे थोड़ा सा और ले लेते हैं, एक सवाल था बहुत और था जो हम ट्रेस कर रहे थे, फ्लैश पड़ा जो क्लाउड बस्ट, ये न्यूज़ में था, right. Then organise crimes, organise crime हमेशा न्यूज़ में रहते हैं, तो ये आपको पढ़ना है। तो the Hindu and Indian Express अगर आप थोड़े से ठीक से फॉलो करोगे ना तो भी आप समझ जाओगे कि भाई यहाँ पे हाँ, transition for fossil fuels, reforms that farming really needs, ये सारे न्यूज़ में है क्वेश्चंस। अब यहाँ पे launch on the twenty fifth December two thousand, UPSC ने खुद वो करंट कंटेक्स्ट दिया है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के बारे में। तो UPSC कभी-कभी खुद करंट कंटेक्स्ट दे देता है, कभी-कभी नहीं देता है। इसका मतलब वो एज्यूम्ड है कि भाई ये न्यूज़ में इसके बारे में बताओ, इसका स्टैटिक पार्ट बताओ, राइट। साइबर सिक्योरिटी न्यूज़ में तो ये बेसिकली सारी चीज़ें जो हम बात कर रहे हैं। तो for example what is the basic principle behind the vaccine development, vaccine तो ऑलरेडी न्यूज़ में पिछले दो तीन सालों से, राइट। तो ये सारी चीज़ें जब हम बात करते हैं तो अब हमें थोड़ा सा और आगे जाके बात करनी है कि ये तो आपको समझ में आया कि कोई तो चीज़ न्यूज़ में, राइट, और उसकी वजह से आपको स्टैटिक में जो सिलेबस से ट्रेस हुए पॉइंट है वो आपको जाके डिटेल में करने हैं और उसी पे जनरली सवाल जनरेट होता है। अगर ये आप समझ पाते हैं, जनरली, जनरली आपका जो सितंबर होता है, नॉर्मली सितंबर या फिर अगस्त, तो उससे आगे जाके अगले अगस्त तक, मतलब ये पूरा एक साल कम कंप्लीट करना है नहीं करना है, तो अगस्त से अप्रैल ये प्रीलिम में आ जाता है, लेकिन आपके नवंबर दिसंबर के बाद अगस्त तक अगले ये जनरली मेंस में आता है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप थोड़ा सा फिल्टर्ड अप्रोच रखोगे तो ये आप क्वेश्चन प्रेडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आगे जाके हमें सारे न्यूज़पेपर पढ़ने, क्योंकि सामने हमने जो ट्रेस किए उसमें कुछ न्यू इंडियन एक्सप्रेस से भी है, इंडिया टुडे से भी है, लेकिन जब हम बात करते हैं तो स्पेसिफिकली हमें ये रियलाइज हुआ कि कौन से टॉपिक कहाँ से पढ़ने चाहिए। एक तो दो न्यूज़पेपर हमें पढ़ने हैं, the Hindu and Indian Express, that is mandatory. एक पढ़ रहे हो तो ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं, लेकिन उससे सारा कवर नहीं होता है। कभी-कभी वो इंडियन एक्सप्रेस से ही कवर होता है, कभी-कभी वो द हिंदू में ही न्यूज़ आया है वो इंडियन एक्सप्रेस में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। तो ये एक्सक्लूसिविटी कुछ न्यूज़ के बारे में रहती है, तो हमें दोनों न्यूज़पेपर पढ़ने हैं। लेकिन अगर हम सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइज करें तो इंडियन एक्सप्रेस से geography, society, polity and different acts, governance and schemes and environment, ये ज़्यादा ट्रेस होते हैं, और इकोनॉमी भी, right. Culture, modern India, international relations, economy भी, science, disaster management and security, ये जनरली द हिंदू से ज़्यादा ट्रेस होते हैं। तो आप अगर ये कैटेगराइजेशन याद रखो कि द हिंदू से इसके सारे न्यूज़ मुझे ज़्यादा डिटेल में पढ़ने हैं और पॉलिटी के सारे न्यूज़ जो बेसिक है वो इंडियन एक्सप्रेस से मुझे ज़्यादा पढ़ने हैं, तो ये सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइजेशन अगर करोगे तो आप दो newspaper within time range effectively cover कर सकते हो। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आपका करंट पे होल्ड नहीं है, you can not clear the UPSC. अगर आपका करंट पे होल्ड है तभी आप UPSC क्लियर कर पाते हो, otherwise it is a kind of a dream, वो ड्रीम ही रहेगा, right. So along with that answer writing तो करनी है, but prediction on the basis of current events, that is mandatory. So that's, that's all from my side. Thank you very much.